हलो एवरिवन, वेलकम टू माई चैनल जै मातादी आज हम सुनेंगे महालचमी गजलचमी व्रत की कथा यानि की हाथी पूजा की कहानी महालचमी का व्रत भादरपद महिने के सुक्ल पच्च की अश्टमी तिथी से प्रारम किया जाता है और यह व्रत अश्विन महा की कृष्ण पच्च की अश्टमी तिथी तक किया जाता है सोलवे दिन महालचमी व्रत का उद्यापन किया जाता है तो चलिए फिर कथा सुनना प्रारम करते हैं एक समय की बात है महर्शी वेदव्याश हस्तिनापुर पधारे उनका आगमन सुनकर महाराज ध्रतराष्टर उनको आदर्शहित अपने राजमहल में ले आए स्वण सिहासन पर विराजमान किया उनके चरडो दक लेकर उनका पूजन किया स्री वेदव्याश जी ने माता कुंति तथा गांधारी ने हात जोड़ कर प्रशन किया कि हे महामने आप त्रिकाल दर्शी हैं अते आप से हमारी प्रार्थना है कि आप हमको कोई ऐसा सरल व्रत तथा पूजन बताएं जिससे हमारा राजी लचमी सुकसंपत्ति पुत्र पुत्रोदी वो परिवार शुखी रहे इतना सुनकस्री वेदव्याष जी कहने लगे हम एक ऐसे व्रत का पूजन वा वर्णन कहते हैं जिससे सदाल अचमी जी का निवास होकर सुक समरद्धी की व्रद्धी होती है यह स्री महालचमी जी का वरत है जिसे प्रतिवर्ष अश्विन महा की कृष्ण पच्च की अश्टमी को विदिवत किया जाता है हे महामुने इस वरत की विदी हमें विस्तार पूरुक बताने की क्रपा करें तब वियाश जी बोले कि हे देवी यह वरत भादर्पत सुक्ल अश्टमी तिथी से प्रारम किया जाता है इस दिन इश्नान करके सोले सूत के धागों का डोरा बनाएं उसमें सोले गाठ लगाएं हल्दी से पीला करें प्रत दिन सोले दूब बस सोले गोय हूं डोरे को चड़ाएं अश्टमी के दिन उपवास रखकर मिट्टी के हाती पर स्री महालचमी जी की प्रतिमा रखकर विदी पूर्वक पूजन करें इस प्रकार शद्धा भक्ती सहित महालचमी जी का व्रत पूजन करने से आप लोगों की राज लचमी में सदा अभिवरद्धी होती रहेगी इस प्रकार का व्रत का विधान बता का श्री वेद व्याजीन अपने आस्रम में प्रस्थान कर गए इधर समय के अनुशार भादरपज सुक्ल अश्टमी से गांधारी तथा कुंती अपने अपने महलों में नगर की स्त्रियों सहित व्रत का आरंब करने लगी इस प्रकार 15 दिन बीत गए 16 वे दिन अस्विन कृष्ण अश्टमी के दिन गांधारी ने नगर की सभी प्रतिष्थित महलाओं को पूजन के लिए अपने महल में बुलवा लिया माता कुंती के यहां कोई भी महला पूजने के लिए नहीं आई साथ ही माता कुंती को भी गांधारी ने नहीं बुलाया ऐसा करने से माता कुंती ने अपना बड़ा अपमान समझा उन्होंने पूजन की कोई तयारी नहीं की वा उदास होकर बैठ गई जब पांचों पांडव, युदिष्टर, भीव, अरजुन, नकुल, सहदेव महल में आए तो कुंती को उदास देखकर पूछा हे माता आप इस प्रकार उदास क्यों है आपने पूजन की तयारी क्यों नहीं की तम माता कुंती ने कहा कि हे पुत्र आज महाल अच्मी जी के वरत का उतसव गांधारी के महल में मनाया जा रहा है उन्होंने नगर की समस्त महला को बुला लिया और उसके सो पुत्रों ने मिट्टी का एक विसाल हाथी बनाया जिस कारण सभी महलाएं उस बड़े हाथी का पूजन करने के लिए गांधारी के यहां चली गई लेकिन मेरे यहां नहीं आई यह सुनकर अरजुन ने कहा कि है माता आप पूजन की तैयारी करें और नगर में बुलावा लगा दें कि हमारे यहां स्वर्ग के एरावत हाथी की पूजन होगी इधर माता कुंती ने नगर में धिडोरा पिटवा दिया और पूजा की विसाल तैयारी होने लगी उधर अरजुन ने बाड के द्वारा स्वर्ग से एरावत हाथी को बुला लिया इधर सारे नगर में सोर मच गया कि कुंती के महल में स्वर्ग से इंद्र का एरावत हाथी प्रत्वी पर उतार कर पूजा जाएगा समाचार को शुनकर नगर के सभी नरनारी बालग एवं ब्रद्धों की भीड एकत्र होने लगी उधर गांधारी के महल में हलचल मच गई वहाँ एकत्र हुई सभी महलाएं अपनी अपनी थालियां लेकर कुंती के महल की ओर जाने लगी देखते ही देखते कुंती का सारा महल ठसा ठस भर गया माता कुंती ने एरावत को खड़ा करने हेतू अनेक रंगों की चौक पुर्वाकर नवीन रेस मी वस्तर बिचवा दिये नगरवासी स्वागत की तैयारी में फूल माला अभीर गुलाल के सरहाथों में लिए पंक्ति बद्ध खड़े थे जब श्वर्ग से एरावत हाती प्रत्वी पर उतरने लगा तो उसके आवुश्णों की धुनी गूंजने लगी एरावत के दर्शन होते ही जैजैकार के नारे लगने लगे सायकाल के समय इंद्र का भेजा हुआ हाती एरावता कुंती के भवन के चौक में उतर आया तब सब नर नारियों ने पुश्प माला, अबीर, गुलाल, केसर, आदी, सुगंदित पधार्थ चड़ा कर उसका स्वागत किया राज पुरोहित द्वारा एरावत पर महालचमी जी की मूर्ती स्थापित करके वेद मंत्रो चारण सहित पूजन किया गया नगरवाशियों ने भी श्री महालचमी जी का पूजन किया फिर अनेक प्रकार के पकवान लेकर एरावत को खिलाए और यमना कजल उसे पिलाया गया राज पुरोहित द्वारा स्वस्ती वाचन करके महिलाओ द्वारा महालचमी का पूजन कराया गया सोले गाठों वाला डोरा महालचमी जी को चड़ा कर अपने अपने हाथों में बांध लिया ब्रामणों को भोजन कराया गया दच्छना की रूप में श्वड आबू सड वस्त्र आदि दिया गया तत पश्चात महिलाओं ने मिलकर मधूर संगीत लहरियों के साथ बजन कीरतन कर संपूर रात्री महालचमी वृत का जागरन किया दूसरे दिन प्रात्य राज पुरोहित द्वारा वेद मंत्रोचार के साथ जलासाय में महालचमी जी की मूर्ती का विशरजन किया गया फिर एरावत को विदा कर इंद्र लोग को भेज दिया इस प्रकार जो इस्त्रिया स्री महालचमी जी का विदी पूर्वक वरत्वा पूजन करती है उनके घर धन धाने से पूर रहते हैं तथा उनके घर में महालचमी जी शदा निवास करती है बोलिए महालश्मी माता की जै आपको हमारी ये कथा कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना पसंद आई हो तो लाइक करना और जादा से जादा शेयर करना हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना धन्यवाद जै माता दी